Karthikeya 2 Movie जब रिलीज होती है तो एक तो इसको शुक्रवार की बजाय इसको शनिवार को रिलीज किया जाता है, जस्ट because of इस मूवी को स्क्रीनिंग नहीं मिलती है। शनिवार को भी बहुत कम स्क्रीनिंग मिलती है, लेकिन बावजूद इसके मूवी को लोगों ने प्यार बहुत दिया। और एक जो चीज मुझे लगी इस मूवी के टाइम जब मैं इसको देखने जा रहा था, तो इस मूवी की टिकट का जो प्राइस है वो थोड़ा हाई रखा गया था as compare to Laal Singh Chaddha movie के। अब रीजन ये हो सकता है ना कि आप किसी मूवी की टिकट का प्राइस हाई रखिए, आप कई लोग जो है वो उस मूवी को देखने के बजाय उस मूवी को देखना प्रेफर करेंगे जिस मूवी का प्राइस का टिकट जो कम है। तो ये थोड़ा मुझे बहुत बुरा लगा यार सच में देखकर। एक जो मेकर्स हैं किसी मूवी के, तो उनको कितना ज्यादा बुरा लगता है कि यार हमें स्क्रीनिंग नहीं दे रहे हैं, शुक्रवार को रिलीज करनी थी, शुक्रवार की बजाय मूवी शनिवार को रिलीज की जा रही है। फिर भी मूवी को लोगों ने प्यार दिया। पहले दिन इस मूवी ने सात लाख की कमाई की और उसके अगले दिन संडे को मूवी की स्क्रीनिंग बढ़ा दी जाती है और इसकी कमाई के अंदर मुझे देखकर बहुत ज्यादा अच्छा लगा। हिंदी बेल्ट की बात कर रहा हूं, तीन सौ परसेंट इस मूवी ने अपनी कमाई के अंदर इजाफा किया। सात लाख शनिवार का तो शनिवार को थे और ये बढ़कर संडे को अट्ठाईस लाख हो जाते हैं। और सोमवार को इस मूवी ने सेम तीन सौ परसेंट का इजाफा किया, वन पॉइंट वन जीरो करोड़ इस मूवी ने कमाई की सोमवार को। यानी इस मूवी ने लगभग मतलब हिंदी बेल्ट के अंदर जब तक मैं वीडियो बना रहा हूं, जितना मेरे पास इस मूवी का डेटा है, वन पॉइंट फोर फाइव करोड़ हिंदी बेल्ट के अंदर इस मूवी ने कमाई कर ली। लोगों को समझ में आया कि कितनी अच्छी मूवी है। लोगों ने जिस तरीके से बाहर निकलकर इस मूवी का जो प्रमोशन किया, देखिए एक तो इसका प्रमोशन बहुत कम हुआ है हिंदी बेल्ट में जहां तक मुझे लग रहा है, लेकिन एक जो प्रमोशन होता है ना कि कोई एक्टर जाके, कोई मूवी का मेकर जाके जो, या फिर जो कास्ट है वो जाके लोगों को बताते हैं, उससे बड़ा प्रमोशन होता है कि लोग जब मूवी देखकर बाहर निकलते हैं, एक माउथ प्रमोशन होता है। मतलब किसी ने पैसे नहीं दिए उस मूवी को प्रमोशन करने के लिए, लोग खुद बता रहे हैं कि यार आप जाके मूवी देखिए, कितनी सुंदर मूवी है, कितने भारतीय कल्चर को कितने गर्व से इस मूवी के अंदर दिखाया गया है, कितनी फैक्चुअल लॉजिकल तरीके से इसमें बातों को रखा गया है। तो जब आप वो चीज देखते हैं ना, तो आप वो चीज सुनते हैं तो देखने का मन करता है। तो ऐसा ही इस मूवी का मतलब रिजल्ट सामने आया, लोगों का ओपिनियन बड़ा ही पॉजिटिव इस मूवी को लेकर आया, तो बहुत ज्यादा प्यार मिला इस मूवी को, इसकी स्क्रीनिंग बढ़ाई गई और मुझे देखकर मुझे ये सब चीज देखकर मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा। खैर मूवी की कहानी की चर्चा कर लेते हैं। Karthikeya नाम का एक व्यक्ति जो एक डॉक्टर होता है, तो यहां पर ये जो इंसान है वो भगवान की आस्था पर सवाल उठाता है कुछ चीजों को लेकर। ऐसा नहीं है कि ये बुरा बोलता है उनको, नहीं, ये सवाल उठाता है। अब ऑब्वियसली वो इसलिए क्योंकि ये क्यूरियस होगा वो जानने के लिए, या फिर ऐसी आप रिलेट कर पाएंगे ऐसी पीढ़ी से जो क्या करते हैं कि उनको हर चीज के पीछे लॉजिक चाहिए होते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, तो ऐसा आप रिलेट भी कर पाएंगे काफी सारे चीजों, काफी सारे लोगों के साथ। तो मैं इनको गलत नहीं कहूंगा, रिलेट करना चाहिए, या फिर कहीं आप सवाल उठा रहे हैं तो बेशक उठाइए, और उसके पीछे यहां पर जो आंसर दिए जाते हैं, ऐसा नहीं कि इसमें सब छोड़ दिया जाता है, आंसर आपको दिए गए हैं। अब जब आप मूवी देखोगे तभी पता चलेगा। खैर Karthikeya को एक काम के लिए चुना जाता है कि वो भगवान श्री कृष्ण के पैर का जो कड़ा है उसको वो उसको ढूंढना है। अब उस कड़े को और भी बाकी जो लोग हैं वो ढूंढना चाहते हैं। अब Karthikeya जब इस कड़े को ढूंढता है तो इसके सामने क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, ये सब चीजें आप जब मूवी देखोगे तभी पता चलेगा, सारी चीजें मैं नहीं बताने वाला हूं। खैर मैंने कोशिश की आप लोगों को इस मूवी के बारे में ज्यादा ना बताकर, इसकी कहानी के बारे में ज्यादा डिस्कस ना कर कर आपको कोई स्पॉइलर ना मिले, आपका इंटरेस्ट खराब ना हो, इसका बड़ी मैंने ध्यान रखी है। खैर मूवी उन लोगों को काफी ज्यादा परेशान कर सकती है कि जो हमेशा ही डाउट में रहते हैं, डाउट में नहीं, या फिर वो एक होता है डाउट में रहना और एक होता है अनजान में रहना, हमें तो अपनी आंखें खोलनी ही नहीं है। उन लोगों को ये थोड़ी बहुत परेशान कर सकती है कि भाई हम ये चीज क्यों माने, क्या इसके पीछे रीजन है। तो देखो यार, आप मानो या ना मानो, आप नहीं भी मानते हो तो मैं ये कहूंगा कि आप एक जस्ट माइथोलॉजिकल स्टोरी समझकर इस मूवी को देखने जा सकते हो। आप रिग्रेट नहीं करोगे जब ये मूवी खत्म होगी, आपको लगेगा यार मेरे पैसे बर्बाद हो गए, ऐसा बिल्कुल भी आपको फील नहीं होगा। इवन आपको बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा। मैं तो कहूंगा कि आप पूरी फैमिली के साथ जाइए मूवी को देखने, मतलब एक फैमिली जो इस मूवी को जब देखेगी, जो बच्चे इससे सीखेंगे, उनके ऊपर एक पॉजिटिव इफेक्ट ही पड़ने वाला है। ऐसा नहीं है कि उसमें कोई गलत चीज वो सीख कर आएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं डेफिनेटली रिकमेंडेड करूंगा, भले ही आप नहीं भी मानते हैं भगवान में, आप यकीन भी नहीं करते हैं, तब भी आप जाइए मूवी को देखिए, आपको बेनिफिट ही होगा उसको देखने से। एकदम आपको मूवी का जो कंटेंट है वो एकदम फ्रेश मिलेगा, एक नई कहानी आपको देखने को मिलेगी। वीएफएक्स में थोड़ा बहुत कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, लेकिन मुझे उससे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई वीएफएक्स से, मुझे अच्छी लगी यार मूवी। बीजीएम जो है इस मूवी का वो बहुत ज्यादा जबरदस्त है, मतलब बैकग्राउंड में जो सॉन्ग आते हैं, जो साउंड आता है, फिर सस्पेंस क्रिएट होता है, मतलब रोंगटे खड़े कर देते हैं। फिर यहां पर एक सीन जो मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया इस मूवी का, Anupam Kher जो है वो व्याख्या करते हैं भगवान श्री कृष्ण को लेकर, और जिस तरीके से उन्होंने भगवान श्री कृष्ण के बारे में वर्णन किया यार, गूज़बम्प आ गए। वो इतना सुंदर मुझे वो सीन लगाना, मतलब अभी भी अब जब मैं बता रहा हूं तब भी मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं, इतना अच्छा मुझे लगा। डेफिनेटली आप लोगों की मूवी देखनी चाहिए। हमारी भारतीय संस्कृति, ऋषि मुनियों के बारे में, हमारे जो पूर्वज हैं, एंसेस्टर्स हैं, इतनी इतनी सुंदर बात Anupam Kher जी के द्वारा इस मूवी में बोली जाती है श्री भगवान कृष्ण जी को लेकर कि भगवान जो हैं ये श्री भगवान कृष्ण है, ये हमारे कोई भगवान नहीं है बल्कि हमारे एंसेस्टर्स ही हैं, मतलब कि हमारे पूर्वज। इतनी उन्होंने जिस तरीके से व्याख्या की ना, बहुत सुंदर लगा। अब मैं यार उसके ऊपर कितना ही बोलूं वो भी कम होगा, और मैं बस चाहता हूं कि बस आप जाइए, ये मस्ट वॉच मूवी है। हर किसी के मुंह से आप सुनेंगे ना कि यार ये मूवी देखनी चाहिए कि नहीं देखनी चाहिए, वो हर कोई आपको बोलेगा कि यार ये आपको देखनी ही चाहिए। मैंने Karthikeya मूवी इसकी फर्स्ट पार्ट नहीं देखा, लेकिन जब इसका सेकंड पार्ट देखा है तो बहुत ज्यादा इच्छा है कि आप मैं इसका फर्स्ट पार्ट देखूं। इतना सुंदर तरीके से हमारे कल्चर, हमारे हिंदुइज्म को इन्होंने दिखाया, बहुत अच्छा लगा। कोई भी आपके सामने इसमें कोई अपमान नहीं है किसी चीज को लेकर। आप बोलेंगे कि हिंदुइज्म को बहुत अच्छे से दिखाया गया, क्या दूसरे रिलीजन को इसमें टारगेट किया गया? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये करते हैं Bollywood वाले, उनका काम यही होता है कि वो हिंदुइज्म को जिस तरीके से नेगेटिव चीज के अंदर दिखाएंगे, या फिर वो टेररिज्म को बड़े ही प्यार से, उनके प्रति सिंपैथी क्रिएट करेंगे, जैसे लाल सिंह चड्ढा मूवी के अंदर हमें देखने को मिले। ये काम है Bollywood वालों का। Bollywood वाले ऐसी मूवी बनाने के बारे में तो कभी सोच ही नहीं सकते, या फिर कहीं उनके अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं है कि वो Karthikeya 2 जैसी मूवी को कभी सोचेंगे भी, सपने में भी सोचेंगे कि बनाएंगे इसकी रीमेक। तो वो मुझे तो नहीं लगता अभी रीमेक जो करने का ये रीमेक वुड बना हुआ है, मुझे नहीं लगता कभी इसकी रीमेक भी करेंगे। तो उनको उनको साइड में हटाते हुए आप देखिए, मैं यार बहुत ज्यादा मुझे अच्छा लगता है कि साउथ जो इंडस्ट्री है वो किस तरीके से जो हमारे धर्म को, कल्चर को कैसे प्रमोट करती है, बहुत एक सम्मान के साथ बड़े ही अच्छे तरीके से हिंदुइज्म को दिखाया जाता है। तो डेफिनेटली आप लोगों को ये मूवी देखनी चाहिए। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 9 आउट ऑफ 10। तो अगर आप लोगों ने मूवी नहीं देखी है तो जाकर जरूर देखिए, अपनी फैमिली को लेके जाइए, और अगर देख लिए तो कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।